हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव EX6.5 के क्वेश्चन नंबर 11 से 13। तो क्वेश्चन नंबर 11 है, it is given that at x is equal to 1 the function x raise power 4 minus 62 x square plus a x plus 9 attains its maximum value on the interval 0 2, find the value of a. तो यहाँ पर हमारे को फंक्शन दे रखा है कि x की पावर 4 है और माइनस के 62 एक्स स्क्वायर प्लस में x प्लस के 9 है। तो इसको हम फंक्शन एफ एक्स मान लेते हैं और जो है इसको फिर हम एफ एक्स फंक्शन मानने के बाद इसको x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो एफ डैश एक्स हमारे पास आ जाएगा। तो x की पावर 4 का डिफ्रेंशिएशन जो होगा वो होगा 4 टाइम्स ऑफ एक्स क्यूब और एक्स स्क्वायर का होता है टू एक्स, तो माइनस सिक्सटी टू से मल्टीप्लाई होकर हो जाएगा माइनस के one hundred twenty four x और एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है 1, तो ए एक्स का डिफ्रेंशिएशन हो गया ए इंटू वन यानी कि ए। तो इस तरह से एफ डैश एक्स हो गया फोर एक्स क्यूब माइनस में one hundred twenty four x plus के ए। अब maxima minima निकालने के लिए हमारे को एफ डैश एक्स को ज़ीरो रखना पड़ता है। और यहाँ एक बात हमें ये भी देखनी है कि एफ एक्स जो है उसकी मैक्सिमम वैल्यू जो क्वेश्चन में गिवन है वो x is equal to one पे है, यानी कि x is equal to one पे ये मैक्सिमम वैल्यू रखता है। तो मैक्सिमम वैल्यू रखने का मतलब है कि एफ डैश वन जो है वो ज़ीरो के इक्वल होगा, क्योंकि उस पर ही इसकी value at x is equal to one जो है वो मैक्सिमम है। तो यहाँ हम क्योंकि अब 1 जो है इस इंटरवल के अंदर ही है, ज़ीरो टू टू है, तो इसी इंटरवल में हम जो है इसको देखेंगे। तो यहाँ हम इसको एफ डैश एक्स जो है वो ले लेते हैं वन, एक्स की जगह 1 रख के। तो यहाँ पे जहाँ जहाँ एक्स है राइट साइड में, अ, उसको जो है 1 रख देंगे और एफ डैश वन को ज़ीरो के इक्वल रख देंगे। तो ये हो गया 4 टाइम्स ऑफ 1 का क्यूब हो गया और माइनस के one hundred twenty four, into में 1 हो गया प्लस के ए, तो इक्वल टू ज़ीरो हो गया। तो ये हो गया आपका 4 के इक्वल, ये हो गया माइनस के 124 और ये हो गया प्लस के ए। तो इस तरह से लेफ्ट साइड में हमारे पास आया ए माइनस के 120 और राइट साइड में ज़ीरो। तो 120 को जो है राइट साइड ले आते हैं, तो ए जो है वो 120 के इक्वल है और यही इसका आंसर भी है। अब ट्वेल्थ क्वेश्चन है, find the maximum and minimum values of x plus sine two x on interval zero to two pi. तो ये ज़ीरो से टू पाई के बीच में, अ, जो है ज़ीरो से लेके टू पाई तक इसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज़ निकालनी है हमारे को x प्लस में साइन टू एक्स की। तो सबसे पहले ये जो फंक्शन दिया हुआ है इसको हम एफ एक्स के मान लेते हैं। तो एफ एक्स हमारा हो गया x प्लस में साइन टू एक्स। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे x के रेस्पेक्ट में, तो एफ डैश एक्स आ गया हमारे पास, x का डिफ्रेंशिएशन 1 होता है और साइन टू एक्स का हो जाएगा कॉस टू एक्स और टू एक्स का हो जाएगा 2। तो ये हो जाएगा हमारे पास कॉस टू एक्स इंटू में 2, तो ये आपको जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा two times of cos two x plus के वन। तो ये हमारा एफ डैश एक्स आ गया। अब आपको क्या करना है, अब हमारे को क्योंकि maxima minima वैल्यू निकालनी है तो एफ डैश एक्स को ज़ीरो के इक्वल रख देते हैं, क्योंकि maxima minima निकालने के लिए फर्स्ट डेरिवेटिव को ज़ीरो के इक्वल रखना होता है। तो यहाँ पर हमारा एफ डैश एक्स अगर ज़ीरो के इक्वल है तो इसका मतलब ये हो गया कि two times of cos two x plus one जो है वो भी ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा। अब वन को लेफ़्ट साइड से राइट साइड में लेके आते हैं तो two times of cos two x जो है वो माइनस वन के इक्वल हो जाता है। इस तरह से हम देख रहे हैं कि हमारे पास जो कॉस टू एक्स आया वो माइनस के वन अपॉन में टू हो गया। अब वन अपॉन टू जो है कॉस की वैल्यू जो होगी वो होगी पाई बाय थ्री पे, लेकिन नेगेटिव साइन है तो ये हो जाएगा माइनस का कॉस पाई बाय थ्री। तो यहाँ पर यही वैल्यू जो है हम लिख देते हैं, आ, क्योंकि नेगेटिव साइन है तो ये हो गया माइनस के कॉस, यहाँ हो गया पाई बाय थ्री। अब कॉस नेगेटिव कौन कौन से क्वाड्रेंट्स में होता है, तो यहाँ हमारे को पता है कि कॉस जो है फर्स्ट में पॉजिटिव होता है और फोर्थ में पॉजिटिव होता है, लेकिन वो जो है सेकंड और थर्ड में जो नेगेटिव होता है। तो सेकंड थर्ड क्वाड्रेंट में क्योंकि कॉस नेगेटिव है और यहाँ पर हमारे को जो है ज़ीरो टू टू पाई इसको चेक करना है, ज़ीरो से लेके टू पाई तक, यानी कि चारों क्वाड्रेंट देखने हैं तो चारों क्वाड्रेंट्स में इसकी वैल्यूज़ जो हैं नेगेटिव किस में हैं, वो हैं सेकंड और थर्ड में। तो सेकंड और थर्ड के अंदर जो है इसको देखना है। तो यहाँ हमने इसको किस तरह से लिखे हैं, देखिए ज़ीरो है, यहाँ पे पाई बाय टू होता है, ये हो गया पाई, और यहाँ आपके थ्री पाई बाय टू, और ये ज़ीरो को जो है टू पाई भी लिख सकते हैं, फोर पाई सिक्स पाई इस तरह से लिख सकते हैं। अब हमारे को इसका मतलब ये पूरा राउंड इसमें देखना है। अब टू एक्स जो है वो अगर उसकी value zero to two pi में अगर हम देख रहे हैं तो एक्स की वैल्यू जो है वो ज़ीरो से पाई के बीच में होगी, हाफ हो जाएगी वैल्यू। तो इस तरह से यहाँ जो है ये हमारे को सेकंड क्वाड्रेंट में ही इसको नेगेटिव साइन को लेना है। तो इसका मतलब कॉस जो है नेगेटिव है वो किसमें, सेकंड क्वाड्रेंट में है। तो माइनस के cos pi by three second quadrant में होंगे तो हम उसको कॉस और ब्रैकेट में pi minus pi by three लिख सकते हैं, क्योंकि कॉस पाई माइनस थीटा जो है वो माइनस के कॉस थीटा के इक्वल होता है। तो इस तरह से पाई माइनस में पाई बाय थ्री जो है वो टू पाई बाय थ्री के इक्वल हो गए। तो कॉस टू एक्स जो है cos two pi by three हो गया। तो अब यहाँ पे इसकी जनरल वैल्यू जो हम लिखते हैं वो ये है, देखिए यहाँ पर जो है टू पाई के जो भी मल्टीपल होंगे, यानी कि two pi four pi six pi इस तरह से, यानी कि टू एन पाई जो मल्टीपल्स होंगे उसमें अगर आप two pi by three plus या माइनस करोगे तो कॉस जो है वही रहेगा, क्योंकि कॉस फर्स्ट में और फोर्थ में दोनों में ही पॉजिटिव है। तो इस तरह से ऐड करने से भी इसमें और सब्ट्रैक्ट करने से भी ये पॉजिटिव ही वैल्यू देगा। अब यहाँ पर n जो है वो एक इंटीजर है, तो यहाँ हमने x जो है वो हो गया n पाई, यहाँ पे where x is an integer की जगह n is integer हो गया, तो x is equal to n pi plus में पाई बाई थ्री हो गया। और इधर हमारे को n को अगर हम ज़ीरो रखते हैं तो हमारे पास जो है n पाई जो है वो ज़ीरो के इक्वल हो गया हो, तो प्लस माइनस के पाई बाई थ्री हमारे पास x की वैल्यू आती है। क्योंकि n जो है वो इंटीजर है तो ज़ीरो वन टू थ्री यही वैल्यूज़ हमने लेनी है, तो यहाँ पॉजिटिव इंटीजर लेके चलेंगे। तो इसमें x जो है वो हमारे पास हो जाएगा प्लस का पाई बाई थ्री और माइनस के पाई बाई थ्री, लेकिन हमारे को प्लस वाला ही लेना है, माइनस के पाई बाई थ्री हमने नहीं लेने हैं। तो ये जो है क्योंकि माइनस के पाई बाई थ्री जो है इस इंटरवल का मेंबर नहीं है माइनस के पाई बाई थ्री, इसलिए वो यहाँ नहीं आएगा। तो इस तरह से x जो है वो हो गया पाई बाई थ्री, वो एक्सेप्टेबल हो गया हमारे लिए। और दूसरा यहाँ हम देख रहे हैं n अगर हम वन लेते हैं, n इक्वल टू वन लेते हैं, तो x जो है वो हो जाएगा पाई प्लस माइनस के पाई बाई थ्री, तो pi plus minus pi by three हो गया। तो यहाँ पर ये थ्री प्लस लेंगे तो थ्री पाई प्लस पाई यानी कि फोर पाई बाई थ्री हो गया, और अगर माइनस लेते हैं तो three pi minus pi by three यानी कि थ्री पाई में से पाई गए तो टू पाई, तो टू पाई बाई थ्री हो गया, यानी कि फोर पाई बाई थ्री और टू पाई बाई थ्री। अब ये दोनों वैल्यू जो हैं फोर पाई बाई थ्री हमारा जो है वो आएगा, क्योंकि pi by three sixty degree का होता है तो four pi by three two hundred forty degree का होगा, यानी कि वन एट्टी प्लस सिक्सटी, तो ये थर्ड क्वाड्रेंट में होगा। और टू पाई बाई थ्री जो है वो वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री का है, तो जो फोर पाई बाई थ्री क्योंकि टू फोर्टी का था तो वो थर्ड क्वाड्रेंट में है, और टू पाई बाई थ्री जो कि वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री का है वो सेकंड क्वाड्रेंट में होगा। तो दोनों ही जो है इसी रेंज के हैं, zero to pi by two pi के, तो इसीलिए दोनों जो हैं वो एक्सेप्टेबल हैं। और यहाँ दोनों में कॉस की वैल्यू जो है नेगेटिव है, और तो इसीलिए यहाँ पर जो है हम इन दोनों को ही ले लेंगे। तो फोर पाई बाई थ्री भी ले लिया और टू पाई बाई थ्री भी हो गया। अब जो है इसके बाद n जो है उसकी वैल्यू टू लेते हैं, तो n to लेंगे तो x जो है वो टू पाई प्लस माइनस में पाई बाई थ्री हो जाएगा। तो ये टू पाई प्लस माइनस के पाई बाई थ्री हुआ। तो अगर प्लस का साइन लेते हैं तो सिक्स पाई प्लस पाई यानी कि सेवन पाई बाई थ्री हो जाता है, और अगर माइनस का लेते हैं तो six pi minus pi by three यानी कि फाइव पाई बाई थ्री हो गया। अब टू पाई में से अगर माइनस के पाई बाई थ्री करते हैं तो ये फोर आपका चला गया। Two pi by five pi by three तो हमारा जो है वो एक्सेप्टेबल है क्योंकि वो जो है फोर्थ क्वाड्रेंट में है, लेकिन two pi plus pi by three जो है वो पाई टू पाई से बड़ा हो गया, इसलिए इसको हमने नहीं लेना है, ये इस के अंदर नहीं आ रहा है। तो एक्स जो है वो हमारा जो है वो होगा टू पाई माइनस के पाई बाई थ्री जो कि pi five pi by three है, वो हमारे को यहाँ पर लेना है। आइए इसको यहाँ पे देखते हैं कि क्यों लिया। तो ये देखिए टू पाई से ये कम है, पाई बाई थ्री कम है, और सिंपलीफाई करने पर ये हो गया फाइव पाई बाई थ्री के। तो इस तरह से ये हमारे पास चौथी वैल्यू आ गई एक्स की। तो एक्स की एक वैल्यू है पाई बाई थ्री, दूसरी वैल्यू है हमारे पास टू पाई बाई थ्री, तीसरी वैल्यू है फोर पाई बाई थ्री, और जो चौथी वैल्यू है वो है फाइव पाई बाई थ्री। तो इस तरह से ये स्पष्ट हो गया हमारे को, ये क्लियर है कि यहाँ पर जो है आ, हमारे पास जो टर्निंग पॉइंट्स हैं आ, वो टर्निंग पॉइंट जो हैं वो हमारे आ रहे हैं पाई बाई थ्री के मल्टीपल्स जो आ रहे हैं वो pi by three, two pi by three, लेकिन थ्री पाई बाई थ्री यानी कि पाई नहीं लेना है यहाँ पे, खाली फोर पाई बाई थ्री है फिर और फाइव पाई बाई थ्री है। तो इस तरह से ये हमारे पास आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो है चार वैल्यूज़ आई। तो x plus में साइन टू एक्स के लिए जो फंक्शन हमारे पास है, और x यहाँ पर जो है ये क्योंकि हमारे पास ये क्लोज्ड फंक्शन है और इंटरवल है, क्लोज्ड इंटरवल है ज़ीरो टू टू पाई, तो उसी के अंदर ये सारी वैल्यूज़ हैं, इसलिए ये चारों वैल्यूज़ जो हैं वो एक्सेप्टेबल वैल्यूज़ हैं। तो ये इन चारों वैल्यूज़ पे हम चारों पॉइंटों पे हम, क्योंकि इसी इंटरवल में से आ रहा है, क्लोज्ड इंटरवल में से, तो हम इसको लेंगे। अब x जो है वो पाई पाई बाई थ्री हो गया, और दूसरा हो गया टू पाई बाई थ्री, और फोर पाई बाई थ्री और फाइव पाई बाई थ्री। तो ये वैल्यूज़ जो है हम यहाँ पर इसकी लिख लेते हैं, और फिर इन चारों पॉइंटों पे हमने क्या करना है, इसकी वैल्यू को निकालना है, ताकि क्योंकि हमारे को क्वेश्चन में मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज़ भी निकालनी है। तो x की जो चारों वैल्यूज़ हैं वो यहाँ पे लिख दी, और फिर एफ एक्स की वैल्यू जो है इन चारों पॉइंटों पे निकाल लेंगे। तो इस तरह से हमारे पास जो है ये पॉइंट आ गए। अब हम इसकी वैल्यू निकालेंगे, तो पहले हम निकालेंगे पाई बाई थ्री पे। तो x is equal to जब पाई बाई थ्री है तो एफ एक्स जो हमारा x plus में साइन टू एक्स है उसकी वैल्यू निकालनी है। तो f pi by three जो होगा वो x की जगह पाई बाई थ्री आ गया, तो ये हो गया प्लस में sine two pi by three, तो टू पाई बाई थ्री जो है वो हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में होगा। सेकंड क्वाड्रेंट में जो है साइन पॉजिटिव होता है, तो यहाँ पर जो है हम इसको ले सकते हैं। और पाई की वैल्यू 3.14 अप्रॉक्सीमेटली लेते हैं, तो three pi three point one four upon में थ्री जो हो गया, और sine two pi by three को हम लिख सकते हैं पाई माइनस में पाई बाई थ्री जो कि सेकंड क्वाड्रेंट में। तो सेकंड क्वाड्रेंट में ये जो है इस तरह से आपको समझाने के लिए यहाँ बता रहा हूँ, zero pi by two pi three pi by two और ये टू पाई। तो यहाँ पे पाई माइनस में pi by three second quadrant में है, तो यहाँ आएगा, तो इसका मतलब ये पॉजिटिव होगा, तो पॉजिटिव वैल्यू लेंगे। तो यहाँ pi sine pi minus theta जो है वो साइन थीटा के इक्वल होता है, तो यहाँ थीटा जो है पाई बाई थ्री है, तो पाई बाई थ्री होने की वजह से साइन पाई बाई थ्री आ जाएगा। और थ्री पॉइंट वन फोर को अगर हम थ्री से डिवाइड करते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली ये वन पॉइंट ज़ीरो फाइव के लगभग आता है। और यहाँ पे साइन पाई माइनस में पाई बाई थ्री जो है साइन पाई बाई थ्री के इक्वल हो गया। अब साइन पाई बाई थ्री की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो यहाँ पे वन पॉइंट ज़ीरो फाइव प्लस में रूट थ्री जो है वो होता है one point seven three two, उसको टू से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट एट सेवन के दो डेसिमल प्लेसेस तक लेते हैं, इन दोनों को ऐड करेंगे तो वन पॉइंट नाइन टू आ जाएगा। अब x is equal to two pi by three पे वैल्यू लेते हैं तो f two pi by three जो है वो हो जाएगा एक्स की जगह यहाँ आ गया टू पाई बाई थ्री, और यहाँ पर हमारा साइन है तो साइन टू एक्स है तो टू इंटू में टू पाई बाई थ्री हो गया फोर पाई बाई थ्री। तो इस तरह से टू पाई बाई थ्री का मतलब पाई बाई थ्री की वैल्यू तो हमें पहले पता है one point zero two five है, तो उसकी वैल्यू से हम निकाल सकते हैं डबल करके। और फोर पाई बाई थ्री को हम पाई प्लस में पाई बाई थ्री रख सकते हैं। तो ये आपका पहुंच गया थर्ड क्वाड्रेंट में। तो थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंच गया तो वहाँ साइन क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, यानी कि ये जो है टू, अ, इंटू में वन पॉइंट ज़ीरो फाइव जो हो गया टू पॉइंट वन ज़ीरो हो गया। और यहाँ पे sine pi plus pi by three जो है वो हो गया माइनस के साइन पाई बाई थ्री। तो म-, अब pi, pi sine pi by three की वैल्यू हमने निकाली थी वो ज़ीरो पॉइंट एट सेवन थी, तो माइनस के साइन पाई बाई थ्री की हो जाएगी माइनस के ज़ीरो पॉइंट एट सेवन, पहले वाले में हम निकाल चुके हैं। तो टू पॉइंट वन ज़ीरो में से ज़ीरो पॉइंट एट सेवन माइनस करेंगे तो वन पॉइंट टू थ्री लगभग आ जाएगा। अब x is equal to four pi by three पे वैल्यू देखते हैं फंक्शन की, तो f four pi by three जो है वो इधर देखते हैं तो फोर पाई बाई थ्री हमारा x की जगह आ गया और साइन टू पाई है, टू एक्स है तो टू इंटू में फोर पाई बाई थ्री जो है एट पाई बाई थ्री हो गया। अब एट पाई बाई थ्री का मतलब है, आ, थ्री का डबल सिक्स, तो सिक्स से ये टू पाई बाई थ्री बड़ा हो गया, तो इस तरह से टू पाई से ये इस तरह से लिख सकते हैं साइन टू पाई प्लस में टू पाई बाई थ्री, या आप इस तरह से इसको लिख सकते हो। तो यहाँ पर जो है हम इसको टू पाई प्लस में जो है टू पाई बाई थ्री लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके पास जो पाई बाई थ्री था उसकी वैल्यू वन पॉइंट ज़ीरो फाइव थी, तो उसका फोर टाइम्स है, तो यानी कि फोर इंटू में वन पॉइंट ज़ीरो फाइव आप यहाँ पे लिख के इसकी वैल्यू को निकाल सकते हैं फोर पाई बाई थ्री की। तो बार बार कैलकुलेशन से बचने के लिए आप क्योंकि अप्रॉक्सीमेट वैल्यू ले ही रहे हैं, तो यहाँ पे हो गया फोर इंटू में वन पॉइंट ज़ीरो फाइव। और साइन टू पाई प्लस थीटा जो है साइन थीटा होता है, तो ये हो गया sine two pi by three, और sine two pi by three की वैल्यू हमने पहले निकाली ज़ीरो पॉइंट एट सेवन, तो जो कि क्योंकि sine two pi by three sine pi by three होता है, sine pi by three zero point eight seven के इक्वल होता है, तो इस तरह से ये इनकी वैल्यू जो है फोर को वन पॉइंट ज़ीरो फाइव से मल्टीप्लाई करके फिर साइन के टू पाई बाई थ्री की वैल्यू रखेंगे तो फाइव पॉइंट ज़ीरो सेवन इसकी वैल्यू आती है। अब x is equal to five pi by three पे वैल्यू देखते हैं, तो f five pi by three जो है वो हो गया five pi by three plus में साइन टू इंटू में फाइव पाई बाई थ्री यानी कि टेन पाई बाई थ्री, तो टेन पाई बाई थ्री जो है वो हमारा इसको हम देखते हैं कि ये four pi minus four pi का मतलब फोर टेन पाई है, तो फोर पाई बाई अगर हम फोर पाई माइनस के टू पाई बाई थ्री इसको लिख सकते हैं, तो यहाँ पर जो है इसको फोर पाई माइनस में टू पाई बाई थ्री लिख लें, क्योंकि एलसीएम लेंगे तो फोर थ्री या ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस टू जो है टेन हो गया, तो वही टेन पाई बाई थ्री आ जाता है। तो two four pi two pi four pi six pi ये आते रहेंगे ज़ीरो के इक्वल ही है। तो ये इसका मतलब कि ये साइन जो है फोर पाई माइनस में थीटा जो है वो साइन जो है माइनस के साइन थीटा के इक्वल होता है, तो ये हो जाएगा माइनस के two sine two pi by three. तो आप फाइव को वन पॉइंट ज़ीरो फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, और ये हो गया माइनस के sine two pi by three. तो sine two pi by three की हम वैल्यू पहले ज़ीरो पॉइंट एट सेवन निकाल चुके हैं, तो माइनस के sine two pi by three की वैल्यू हो जाएगी माइनस के ज़ीरो पॉइंट एट सेवन। तो फाइव पॉइंट टू फाइव में से ज़ीरो पॉइंट एट सेवन सब्ट्रैक्ट करते हैं तो फोर पॉइंट थ्री एट आता है। तो इस तरह से ये हमारे पास वैल्यूज़ आ गई फाइव पाई बाई थ्री पे। अब हमने जो इनके कॉर्नर पॉइंट्स हैं ज़ीरो और टू पाई एंड पॉइंट्स हैं जो इसके उस पर भी निकालते हैं, तो एफ ज़ीरो जो है वो एक्स की जगह तो ज़ीरो हो गया, और साइन टू इंटू ज़ीरो ये वो साइन ज़ीरो हो गया, तो साइन ज़ीरो की वैल्यू भी ज़ीरो होती है, तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो हो गया, यानी कि एफ की एफ एक्स की वैल्यू ज़ीरो पे ज़ीरो हो गई। अब टू पाई पे निकालते हैं तो ये साइन एफ टू पाई जो है वो गया टू पाई प्लस में साइन फोर पाई हो जाएगा। अब फोर पाई जो है ज़ीरो के इक्वल होता है और साइन ज़ीरो जो है वो ज़ीरो होता है, तो इस तरह से हमारे पास टू पाई ही वैल्यू आई। और पाई की वैल्यू को अगर हम थ्री पॉइंट वन फोर माने तो जो है ये हो जाएगा टू इंटू में थ्री पॉइंट वन फोर, तो टू टू पाई जो है उसकी वैल्यू हो गई टू इंटू में थ्री पॉइंट वन फोर जो कि सिक्स पॉइंट टू एट के इक्वल है। तो इस तरह से हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारे पास जो है छः वैल्यूज़ आई।
जो सबसे कम वैल्यू है वो है x is equal to zero पे ज़ीरो, और सबसे बड़ी वैल्यू जो है यहाँ पर हम देखते हैं कि कौन सी है। तो सबसे बड़ी वैल्यू जो है यहाँ पे देखें, जैसे ये वैल्यू है 1.92 और ये है 1.23 और ये 5.07, 4.380 और 6.28। तो 6.28 सबसे बड़ी है जो कि, अ, two x is equal to two pi पे आई। इस तरह से मैक्सिमम वैल्यू जो है इसमें फंक्शन की वो टू पाई पे आ रही है। और सबसे कम वैल्यू किस पे आ रही है, तो सबसे कम वैल्यू जो है यहाँ पर हम देखें कि, अ, जितनी भी हमारे पास वैल्यूज़ हैं zero, one point nine two और one point two three, five point zero seven और फोर पॉइंट थ्री एट, तो इसमें सिक्स पॉइंट टू एट, तो वन पॉइंट टू थ्री नहीं, उससे भी छोटी वैल्यू हमारे पास है ज़ीरो। तो मिनिमम वैल्यू जो है वो ज़ीरो आई और वो किस पे आई, x is equal to zero पे। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि हमारे पास जो वैल्यूज़ आई हैं, मैक्सिमम वैल्यू है x is equal to two pi पे सिक्स पॉइंट टू एट और मिनिमम वैल्यू जो है x is equal to zero पे है वो ज़ीरो है। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब अगला क्वेश्चन है question number 13, find two numbers whose sum is 24 and whose product is as large as, as possible. यानी कि आपको बताना है कि दो संख्याएं हैं, दो नंबर हैं जिनके जोड़ जो है वो 24 है और गुणा जो है बड़ा से बड़ा गुणा होना है, यानी कि प्रोडक्ट जो है बड़े से बड़ा होना चाहिए। तो हमने ये मान लिया कि जो दो जो नंबर दे रखे हैं वो नंबर हैं, या तो एक को एक्स मान लेते हैं और दूसरे को वाई मान लेते हैं। दो नंबर हमारे पास हो गए एक्स एंड वाई। तो इनका सम जो है, क्योंकि वो 24 है तो इसका मतलब x प्लस वाई जो है
वो हो जाएगा 24 के इक्वल। तो y जो है वो हमारा हो गया 24 माइनस एक्स के, तो ये हमारी इक्वेशन 1 बन जाती है। और प्रोडक्ट इसका दोनों नंबरों का हो जाएगा x इंटू वाई, और प्रोडक्ट को हम p से डिफाइन करते हैं, तो p जो है वो x इंटू वाई हो गया। अब y की वैल्यू जो है 1 से हमने यहाँ पे रख देनी है ताकि सारा p की वैल्यू x की टर्म्स में आ जाए। तो ये हो जाएगा 24 माइनस एक्स, y की जगह रख दिया तो हमारे पास जो है p हो गया x times of 24 minus के x। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा 24x minus के एक्स स्क्वायर। अब इसको जो है डिफ्रेंशिएट कर देते हैं x के रेस्पेक्ट में, तो डी पी अपॉन में डी एक्स जो है वो हो जाएगा, अ, ट्वेंटी फोर एक्स का हो जाएगा 24 और माइनस के एक्स स्क्वायर का हो जाएंगे माइनस के टू एक्स। तो ये इक्वेशन 2 बन गई। अब हमारे को जो है इसका सेकंड डेरिवेटिव अगर हम लेते हैं तो 24 का हो जाएगा 0 और माइनस के टू एक्स का हो गया माइनस के टू, तो 0 माइनस टू माइनस टू हो गया जो कि 0 से छोटा है। इसका मतलब यहाँ पे प्रोडक्ट जो है वो मैक्सिमम हो सकता है, तो मैक्सिमम एग्जिस्ट कर रहा है तो हम जो है मैक्सिमम निकाल सकते हैं। तो अब डी पी अपॉन में डी एक्स जो है maxima minima निकालने के लिए 0 के इक्वल रखते हैं।
तो ज़ीरो के इक्वल रखेंगे इसको तो हमारे पास जो 24 फोर माइनस टू एक्स है डी पी अपॉन में डी एक्स की वैल्यू वो ज़ीरो के इक्वल हो जाएगी। तो इस तरह से टू एक्स जो है वो 24 हो गया तो एक्स जो है वो 12 के इक्वल हो जाता है। तो एक्स 12 हो गया। इसका मतलब आपके पास जो y है वो y जो है हमारे पास हो जाएगा ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेल्व यानी कि वो भी ट्वेल्व हो जाएगा। तो इस तरह से x भी ट्वेल्व आ गया और y भी ट्वेल्व आ गया, यानी कि दोनों ही नंबर जो हैं वो ट्वेल्व ट्वेल्व आ गए। तो इस तरह से जो है इनका प्रोडक्ट जो है वो मैक्सिमम आएगा। तो वैसे भी आपको ये पता होगा कि रेक्टेंगल के एरिया अगर से सम अगर साइडों का एक जैसा हो, उसके बजाय स्क्वायर का एरिया जिसकी साइडों का सम एक जैसा होता है, यानी कि पेरीमीटर अगर रेक्टेंगल और स्क्वायर के एक जैसे हों तो स्क्वायर का एरिया जो है वो ज़्यादा होता है। आइए इसको समझ भी लेते हैं कि कैसे है। तो यहाँ अगर हम देखें कि एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं कि 24 उनका सम है, तो अगर वन और 23 होते तो इनका प्रोडक्ट जो है वो 23 होता। अगर नंबर टू और 22 होते, सम वही 24 है तो ये हो जाते 44, और अगर 3 और 21 होते तब भी प्रोडक्ट इनका 24 ही होता, लेकिन प्रोडक्ट सम 24 होता, प्रोडक्ट 63 हो गया। इसी तरह से आगे चलते जाएं तो अगर 10 और 14 होते ये इन, तो 10 इंटू फोर्टी वन हंड्रेड फोर्टी हो जाता प्रोडक्ट, जबकि सम 24 ही रहता। और 11 इंटू में 13 होते तो ये 13 वन या 13 और ये वन हंड्रेड फोर्टी थ्री हो जाता, तो इनका प्रोडक्ट होता 143। और अगर 12 इंटू ट्वेल्व होता, सम तो है आपका वन ट्वेंटी फोर और लेकिन प्रोडक्ट जो है वन फोर्टी फोर है, तो जो कि मैक्सिमम है। तो इसका मतलब ये है कि ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व जो वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर है वहाँ मैक्सिमम हुआ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबा दीजिए।